Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, आज मैं jade plant के बारे में बात करूंगी कि मैं इसकी कैसे केयर करती हूँ, कैसे मेरा jade plant इतना हेल्दी रहता है और ये मेरा हर मौसम में बहुत ही हेल्दी प्लांट रहता है। और इतने एक प्लांट से ही मैंने इतने प्लांट बनाए हुए हैं, छोटी-छोटी कटिंग भी मैं ग्रो कर देती हूँ तो वो ग्रो हो जाती है फ्रेंड्स। और ये देखिए छोटी-छोटी हैंगिंग बास्केट में भी मैंने इनको लगाया हुआ है और ये बहुत ही जल्दी ग्रो होने वाला प्लांट है, हेल्दी प्लांट है, लक्की प्लांट है। ये आपके पास ज़रूर होना चाहिए। अगर आपके पास ये लक्की प्लांट है तो घर में बहुत ही अच्छी आपको पैसे में भी बरकत होगी, धन भी आएगा और ये धन को खींचने वाला प्लांट माना गया है। तो वैसे तो फ्रेंड्स हर प्लांट ही हमारे लिए पॉजिटिविटी लेकर आता है, तो पॉजिटिव एनर्जी हर प्लांट को लगाने से हमारे घर में अपने आप ही आने लगती है। और ये प्लांट तो एक बहुत ही अच्छा प्लांट है, तो इसको ग्रो कीजिए अपने बालकनी में, गार्डन में। और ये आउटडोर प्लांट है एक, इसको इंडोर मत समझिए, इंडोर रखते हैं इसको लेकिन ये अंदर ग्रो नहीं करेगा, इसकी पीली पत्तियां हो जाएंगी और लगी लगी ब्रांचेस हो जाएंगी अगर आप इसको अंदर रखोगे। तो मैं तो ज़्यादातर बाहर ही, ये धूप में ही रहने वाला प्लांट है, सन लविंग प्लांट है, तो इसको सनलाइट चाहिए। हाँ, मई जून की जो कड़कती गर्मी है थोड़ा उससे बचाना है बस, बाकी ये इसको धूप मिलती रहे सुबह की तीन चार घंटे की तो ये बहुत अच्छा ग्रो करता है। और मेरा तो हर टाइम यही बालकनी में ही रहता है, मैं अंदर कहीं भी चेंज नहीं करती इसकी डायरेक्शन। ये एक जगह जहाँ रखे हैं मेरे वहीं पे रखे हुए हैं। ये देखिए मैंने छोटे-छोटे पॉट में, सेरेमिक पॉट में, और ये इस हांडी से में भी मैंने लगाया हुआ है, तो ये छोटे से छोटे पॉट में भी ग्रो हो जाता है। तो ये मैंने देखिए छोटे-छोटे पेड़ नुमा बना रखे हैं। bonsai मैं इनको नहीं कहूँगी क्योंकि मैं कुछ भी धागा तार वार जैसे तार लपेट के करते हैं वो मैं नहीं करती, बस ऐसे मैंने स्टेम लगाई और इसको कटिंग करते रहिए, ये पेड़ के आकार का बन जाएगा। ये देखिए मिट्टी, मिट्टी सॉइल की बात करूँ तो इसकी सॉइल आपको वेल ड्रेन रखनी है, एक भाग रेत, गार्डन सॉइल और वर्मी कंपोस्ट ये आपको मिलाना है और इसी से हमारा प्लांट बहुत ही हेल्दी बनेगा। हाँ, इसमें थोड़ी नीम खली ज़रूर आप मिलाइए क्योंकि रूट इसकी ख़राब नहीं होनी चाहिए, फंगस नहीं लगनी चाहिए। तो वेल ड्रेन सॉइल रखनी है और ड्रेनेज होल अच्छा रखना है ताकि जो भी हम पानी एक्स्ट्रा देंगे वो निकल जाए बाहर। और इसको पानी ज़्यादा नहीं चाहिए। ये देखिए मेरा ये मिट्टी मेरी बिल्कुल सूखी है, बिल्कुल इसमें ज़रा सा भी मॉइस्चर नहीं है, फिर भी ये प्लांट बहुत ही अच्छा ग्रीन हेल्दी है। तो इसको अगर ज़्यादा पानी देंगे तो भी नुकसान है और बिल्कुल सूखा ज़्यादा रहेगा सूखा तो भी इसकी पत्तियां पीली होने लगती हैं। तो अभी मैं इसमें fertilizer दूंगी, क्या fertilizer दे रही हूँ आज मैं वही आपके साथ शेयर करूँगी। तो fertilizer देने से पहले आपको मिट्टी को अपनी ऊपर की थोड़ी ढीली ढीली कर लेनी है, या तो आप खुरपी से, चाकू से, या मेरी तो बहुत इतनी वेल ड्रेन सोइल है कि मैं हाथ से ही इसको मैंने कर लिया है।
मिट्टी को खोद लिया है मतलब। तो अभी ये देखिए मैं एक दो चम्मच दो चम्मच मैं इसमें वर्मी कंपोस्ट मालूम डाल दूँगी। वैसे आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र भी बनाकर इसका डाल सकते हैं। और मैं इसमें एक चम्मच धुली हुई चाय पत्ती है ये यूज़ की हुई जो धोकर सुखा कर रखती हूँ मैं, वही मैं इसमें डाल दूँगी। ये चाय पत्ती का फर्टिलाइज़र इसके लिए बहुत ही बेस्ट फर्टिलाइज़र है। आप यहाँ पर कॉफ़ी को पानी में भिगो कर एक चम्मच भिगो कर रखिए एक लीटर में और उसको फिर डाइल्यूट करके पानी में दे सकते हैं आप। इसके लिए कॉफ़ी पाउडर भी बहुत ही बेस्ट फर्टिलाइज़र है क्योंकि उसमें नाइट्रोजन की मात्रा होती है और इसके इस प्लांट को पत्तियां ही इसको ग्रीन करनी है, पत्तियां इसकी ग्रीन रहेंगी, उसी नाइट्रोजन से ही पत्तियां हेल्दी और ग्रीन रहती हैं। तो आप चाय पत्ती दीजिए या फिर कॉफ़ी पाउडर दीजिए। वैसे तो वर्मी कंपोस्ट आप देंगे तो उसी से ही इसको पूरा न्यूट्रिशन मिलेगा, लेकिन चाय पत्ती मैं इसको दे देती हूँ क्योंकि धुली हुई चाय पत्ती है, ज़्यादा नाइट्रोजन की मात्रा भी उसमें नहीं है। तो आप जो चाय पत्ती धोकर सुखा कर रखते हैं वो एक एक चम्मच इसमें डाल सकते हैं पंद्रह बीस दिन के बीच में। तो ये देखिए मैंने इसमें फर्टिलाइज़र डाल दिया है और फिर मैं इसके ये स्टोन इसी में ही रखे हुए थे तो मैं इनको ऐसे रख दूँगी। सुंदर लगता है छोटा प्लांट ऐसे आप स्टोन वगैरह उसमें रख देते हैं तो। और ये एक बहुत ही अच्छा पेड़ के आकार का लगता है ये देखिए। और फिर मैं इसमें पानी दे दूँगी क्योंकि ये बिल, बिल्कुल सूखी मिट्टी थी तो इसमें पानी देना। अभी ये मैंने बारिश की तरफ नहीं रखा हुआ था, वैसे तो कभी-कभी बारिश होती है हमारे यहाँ, ज़्यादा नहीं हो रही है दिल्ली में बारिश, तो इसको बिल्कुल इस, इसलिए इसकी मिट्टी सूखी थी। तो ये पानी जैसे ही नीचे जाएगा मैं थोड़ा और इसमें डाल रही हूँ। तो अच्छी तरह से इसको पानी देकर फिर मैं इसको उठाकर जहाँ से मैंने इसको उठाया वहीं पर मैं रख दूँगी। और ये छोटे-छोटे इसकी कटिंग भी ग्रो हो जाती है, छोटे-छोटे पॉट में भी आप इसको ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए मेरा छोटा से हाथी जी हैं, ये मैं यहाँ रखती हूँ इनके, इनके नीचे इसको पेड़ के। ये देखिए आपको कैसा लग रहा है ये लुक, आप बताइए ज़रूर। छोटे हाथी महाराज खड़े हैं गणेश जी। तो ये देखिए ये छोटे से पॉट में भी मैंने ये चार इंच के छः इंच के पॉट में और इसको आप लगा सकते हैं। इसकी छोटी सी कटिंग भी आप ग्रो कर सकते हैं। मैं तो ये जो कटिंग निकलती हैं मैं इनको फेंकती नहीं हूँ ज़्यादातर, लेकिन मेरे पास इतने ज़्यादा jade plant हो गए हैं तो मेरे को इन्हें फेंकना ही पड़ता है। तो ये देखिए मैं इसकी, इसको भी मैं प्रून करूँगी। और ये देखिए इसकी प्रूनिंग बहुत ज़रूरी है, जितनी आप इसको प्रून करेंगे उतना ही ये bushy होता जाएगा। तो इसकी आप ऊपर की टिप दो चार पत्ती आप तोड़ते रहिए, हाथ से तोड़िए या फिर कैंची से, उसी से ही ये bushy बनेगा। और देखिए कितनी हेल्दी पत्तियां हैं, मोटी-मोटी पत्तियां हैं। और अगर इसको सूखा रखेंगे ज़्यादा बिल्कुल तो भी ये ग्रो नहीं करेगा, और हाँ गीला रखेंगे फिर तो ये बिल्कुल ही इसकी सारी पत्तियां पीली होकर के झड़ जाएंगी।
इसलिए कम पानी सहन कर सकता है, लेकिन ज़्यादा नहीं। ज़्यादा होगा तो इसकी रूट रॉट हो जाता है और इसकी रूट्स ना सड़ जाती हैं। तो आप इसको पानी कम दीजिए और इसको सनलाइट में रखिए, इसको इंडोर मत रखिए, इंडोर प्लांट नहीं है। तो हाँ, एक दो दिन के लिए आप ऐसे डेकोरेशन के लिए रख सकते हैं, थोड़ा अच्छा लगता है अंदर रखा हुआ ग्रीन ग्रीन, लेकिन फिर इसको आप बाहर ही रखिए धूप में, धूप में ही ये ग्रो होगा प्लांट। और ये एक बहुत ही अच्छा प्लांट है, ये फेब के बाद से समर तक बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है। फेब्रुवरी से इसकी ग्रोथ शुरू होती है और समर, समर के बाद तक बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता रहता है। और इसको ज़्यादा पानी नहीं देना जैसे मैंने कहा, और सूखा भी नहीं रखना है, नहीं तो पत्तियां सिकुड़ जाती हैं और झड़ जाती हैं। और इसको आप, ये मनी प्लांट की तरह ही एक लकी प्लांट है। ये जिसके पास मनी प्लांट है वो भी एक धन का पौधा है, और jade plant उससे भी अच्छा प्लांट है, धन को अपनी ओर खींचने वाला। तो मैं इसको बहुत ही लक्की प्लांट मानती हूँ। तो इसको आप अपने घर में ज़रूर रखिए और केयर भी इसकी ज़्यादा नहीं चाहिए इसको केयर। और ये देखिए मैंने, ये मैंने बीस पच्चीस दिन पहले मैंने इसकी दो लंबी लंबी स्टेम लेकर इसमें बास्केट में ऐसे ही मैंने इसको लगा दिया था। ये देखिए इस पर कोई भी सपोर्ट नहीं है कुछ भी, और ये मैंने इनको ऐसे बांध दिया था। और ये देखिए इस टाइम इनकी शुरू हो गई है ग्रोथ, और ये इनको इन्होंने रूट्स भी पकड़ लिए हैं। तो ये बहुत ही, जैसा मैंने कहा, बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है। आप इसकी लंबी से लंबी स्टेम भी ग्रो कर सकते हैं और छोटी से छोटी। ये देखिए एक स्टेम मैंने यहाँ पर ऐसे ही लगा दी थी, ये कटिंग इसी के साथ साथ जब ये लगाई थी, और ये देखिए कितनी लंबी स्टेम थी, ग्रोथ हो गई, और इसकी इतनी छोटी सी कटिंग भी लग जाती है और लंबी भी। तो इसको आप ज़रूर ग्रो कीजिए, बस वेल ड्रेन सॉइल आपको इसकी रखनी है। और बीस दिन के, बीस दिन के बीच में इसको चाहे पत्ती का fertilizer दीजिए या वर्मी कंपोस्ट दीजिए, बाकी इसको धूप और पानी बस यही चाहिए। तो इसको ये बहुत ही हार्डी प्लांट है और एक सेकुलेंट प्लांट है, क्योंकि इसकी पत्तियों में इतना मॉइस्चर रहता है, तो ये इसको काफ़ी दिन भी आप पानी नहीं देंगे तो ये अपने आप को सर्वाइव कर लेता है। और इसकी टोपियारी बनानी भी बहुत इजी है। इसकी टोपियारी bonsai बनाते हैं, लेकिन आप इसको ऐसे भी ग्रो कर सकते हैं अपने पॉट में। तो ये बहुत ही अच्छा प्लांट है और इसको ग्रो करिए ज़रूर। और ये देखिए इसकी छोटी सी कटिंग मैं क्या करती हूँ, छोटी सी कटिंग जैसे मैंने निकाली ऐसे साइड में किसी भी पॉट में मैं ऐसे लगा देती हूँ और ये बहुत जल्दी ग्रो हो जाते हैं। फिर आप बाद में आप इसको कहीं और लगा लीजिए निकाल करके।
तो छोटी छोटी कटिंग भी इसकी, एक इंच की कटिंग भी इसकी ग्रो हो जाती है। वैसे तो ये कहते हैं कि लीफ से भी ग्रो हो जाता है, लेकिन मैंने अभी लीफ से ग्रो इसको नहीं किया है। पत्ती मैं नहीं ग्रो करती क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी इतने प्लांट हैं। ये देखिए, ये भी मैंने कटिंग ही लगाई थी एक बास्केट में। ये देखिए कितना बड़ा प्लांट हो गया ये, और बहुत ही मोटी मोटी इसकी स्टेम हो गई है। अब इसको क्या लुक दूंगी मैं, कटिंग करूंगी, कैसे क्या करना है तो देखना है। और इधर एक इस साइड में एक पॉट में भी मैंने इसको ग्रो किया हुआ है। ये देखिए, इसकी भी बहुत जल्दी मेरे यहाँ बहुत जल्दी स्टेम मोटी हो जाती है इसकी। बस ये साइड में मैंने बालकनी के साइड साइड में बाहर की तरफ मैंने रखे हुए हैं, इनको धूप मिलती रहती है और ब्राइट लाइट मिलती है, तो ये अच्छी ग्रोथ हो रही है इसलिए इनकी। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा jade plant का कलेक्शन और मैं इसकी कैसे केयर करती हूँ, ये आपको कैसी लगी फ्रेंड्स? आप भी अपने प्लांट की कैसे केयर करते हैं आप कमेंट करके बताइए फ्रेंड्स। और मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।